वेलकूम बैक टू माई चेनल जैसा की टीचिंग सब्जेक्ट ऑफ संस्कत के अंताकार था मादा टॉपिक चल लहा है उचारन सिक्षान तो उसी के अंताकार देखेंगे हम संस्कत भासा में उच्छान के तो नुख ततो तो कोन कौन से तत्व ऐसे हैं जो कि संस्कत के का इंट देख लेते हैं महिरसी पार्णी ने बर्णों चान के संब्ध में कुछ एक स्लोक लिखा है जो कि बहुत ही महत्पोर्ण है व्याग्री यथा अहरेत पुत्रां दस्ट्राब्याम नाचाइब पीड़ेत वीता पतन वेदा ब्याम तर्वर्णान प्रियोजित इस बात का ध्यान रखती है कि ना तो पत्तों यानि बच्चों को दांट सुभें और ना ही वेदा बच्चे मुह से गिर जाएं इसी प्लकार से बढ़नों का इसपस्ट और शुद उच्रण होना चाहिए वे मुह के अंदर दब कर ही ना रहे जाएं कभी-कभी ऐसा होता है वेक्ती आसनों वह लेक्ती से बात कर रहा होता है तो उस समय होता है सामने बाला रेक्ति बहुत करते हैं कि इतने उस तरीके से बोलते हैं कि उनके शब्त गिरे गिरे ठूटे हुए से जैसे दिखाई देते हैं यहां पार्णी का उच्छान करते समय यह थोचित स्वधित और इस्थान आधिका प्रियोग किया जाना चाहिए अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जोकि इसके लिए आवस्चा यानि कौन-कौन से ऎलिमेंट्स हैं तो सबसे पहले व्याकरनों ने उच्रान तत्मों के विस्था में जो चर्चा किया धो नि यानि कि साउंड्ड धोनी विज्ञान में जो शह को धोनिया है कि संबंद में गहन चिंतन किया बहुत ज़्याद आवश्यक हो जाता है दोनी विवस्था के अनुसार स्वार बियन्यन अन्तास्त बियन्यन ऊस्म यह अनुस्वार विसार जिभ्या मुली उपद्यमानिय और इस प्रस्थ के रूप में यह को लत्रेशट धोनिया है यह दी लिर्कार को प्लुत्मान का समलित कर लिया जाए तो धुनियों की संके चौसट हो जाती है इस धौनी के संबंद में ही कहा गया है कि इस अथि नग्याद लींवाद अलाम यह बहूं कि दो कि अभर भी कि विविवें अजब ज की अपर लींवेश यदिवा विवें पर ल लींवें इस तो जन थेखिक लिया घए लींवें बड़ लींवें इस पिरिवें अक्रृट सिसंब रूंशन ओर लींवें अश्वें इंडिविज्वल इस्पीक्स एवर्ड और लेंग्वेज अर्थात उच्रान बहतरीका है जिसमें कोई शब्द या भासा बोली जाती है वह आम तोर सर किसी विशिस्ट बोली सही उच्रान में दी गए शब्द या भासा को बोलने में उपी उपी जाने वाली धौनियों के अ विशिस महत्व है नेक्स्ट पॉइंट हम देख रहे हैं बल यानिकी फोर्स तो फोर्स किसी धुनिया वर्ण के उच्रान में वह शक्ति है जिसे लगाया जाता है यानिकी किसी धुनिया वर्ण के उच्रान में जो शक्ति लगती है उसे बल कहते हैं जब दोने के उच्रान अनुछित वल लगा दिया जाता है तो पद का अर्थ भी बदल जाता है यह फोर्स तीन पकाल का होता है जैसे की वर्णवल सबसे पहले जो दिया है वर्णवल शब्दवल और वाक्यवल तो सबसे पहले हम देखेंगे वर्णवल यानिकि लेटर फोर्स जब उचाड़ करते स तो उसे वर्ण वल कहते हैं जैसे आ चाज देवो भवा तो यहां जैसे आ पर जावे फोर्स डाला जा रहा है यह अगर वक्ता किसी दूसरे उस पर डाल देगा वर्ण पर तब है वर्ण वल कहला गया यह यहने की लेटर फोर्स कहलाएगा नेक्स्ट पॉइंट है शब्दवल शब्दवल अर्था अर्थ वर्ड फोर्स जब बाके में किसी शब्द विसेच पर वल दिया जाता है तो इसे शब्दवल कहते हैं जैसे ने नम दहती पाव का या दूसरा कोई स्लोग लिए जा सकता है विद्या दुल शब्दवल शब्द वावर्थ इसकाता है नेक्स्ट पॉइंट हमारा वाग के वाल यानी कि सेंस्टेंज फोर्स जब पढ़ते समय यानी कि उचान करते समय पूरे वाक्य पर बल दिया जाता है तो उसे शब्दवल कहते हैं जैसे कह सकते हैं नेनम देहती पाव का तो इसके इसी तरह से बाक्यबल आ जाता है तो बाक्यबल में हम कह सकते हैं जब पढ़ते समय पूरे बाक्यबल बल दिया जाता है तो उसे बाक्यबल कहते हैं जैसे परितरा नाय सादू नाम ये पूरे बाक्यबल जब बल दिया जाता है फो उच्छाण में राइम का विशेश महत्व है इसके साथ ही किया गया उच्छाण जो है अफरक्टिव होता है उच्छाण करते समय बढ़नों के मद्द समानवल देने को जो है कहते हैं नेक्स्ट पॉइंट है हमारे ये ती या फिर राम यानिकी स्टॉप उच्छाण में स्टॉप का प्रियोग महत्पूर्ण है ब्राम का यानिकी स्टॉप का शाब्दी करता एक च्छाण के लिए विश्राम करना या रुखना बाके आनुछेद को पढ़ते या उच्छाण कर ना चाहिए जो होते हैं उनके चाहतर जादर पर अधिन करता है और जब इन द्रतों का ध्यान लग्रता करते हैं तो ने पूरी तरह से बाओं के समझ में आ जाता है नेक्स्त मैंट है गती जब प्रभाव साली बनाने के लिए इतोचित गती का प्रियोग आविश्यक हो जाता है उसे उचित अभ्यार ज्वारा छात्नों को सिखाया जा सकता है अब्याकर्ण ब्याकर्ण याने कि विद्वा ञें संस्क्रित के आचात acá अचाढ़ धनी बल शब्द बाक्यबळ बल ले यती ये विराम गती और सुरागात ये मुखे तातुर वताएं हैं इनका ध्यान रखना चाहिए तभी उचान जो है परफेक्ट होता है और इसमें असुद्धी की आसंका मात भी नहीं रहती है असुद्धी होने से अर्थ का नर्थ हो जाता है और जो वक्ता कहने वाला हो होता है वह कुछ कहना चाहता है और शुद्धा कुछ दूसरा ही सुनता है अतहाँ आप शब्द हमारे मुख से ना निकलने गलत अर्थ का नर्थ नहीं हो इसलिए हमें इन सब तत्मों का ध्यान रखना चाहिए आज के लिए इतना ही धन्नवा झाल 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 झाल